प्राणाधार सुंदर साथ जी। कलश हिंदुस्तानी में जागनी का एक प्रकरण आता है, जिसमें सब सुंदर साथ को जागने के बारे में प्रबोधित किया गया है। सामान्य तौर पर सुंदर साथ आज के दिन क्या समझता है कि आज रास पूर्णिमा का दिन है और यह सच है। योग माया के ब्रह्मांड में जो रासलीला खेली गई थी, आज के ही दिन खेली गई थी। और उसी की स्मृति में केवल हमारे समाज में ही नहीं, आप देखेंगे गरबे का कार्यक्रम गुजरात में भी चलता है। रास क्या है? यदि हम इसको समझ लें तो हमारे जीवन का एक लक्ष्य पूरा हो जाएगा। उपनिषदों में ये बात समझाने, समझाई गई है एक कथन के द्वारा कि रसो वैसा। परमात्मा क्या है? रस रूप है। रस किसको कहते हैं? आनंद को। रस जब क्रीड़ायमान होता है तो वह रास करता है। आज की चौ चौपाई है, जो जाग बैठे धाम में ताए आवेश को क्या कहिए। अब आप सोचिए, जो जाग बैठे धाम में ताए आवेश को क्या कहिए। हम जब वाणी पढ़ते हैं तो एक बात सामने आती है कि पौड़े भेले जागसी भेले खेल देखा सब हुए, साथ आए हैं साथ जाएंगे। तो निश्चित है कि परात्म में सबकी जागनी एक साथ होगी। लेकिन यहाँ कहा जा रहा है जो जाग बैठे धाम में ताए आवेश को क्या कहे। यदि हम परम धाम में जागृत हो जाएं तो हमारे अंदर राज्य का आवेश हो जाएगा, ये बात कही जा रही है। सामान्य शब्दों का अर्थ यह होगा। लेकिन यहाँ जिस धाम की बात की गई है वह हमारी आत्मा का धाम है। ऊपर तले अर्श ने कहा, अर्श कहा मोमिन कलो।
जाहिरी रूप से हद से परे बेहद है, बेहद से परे अक्षर है, अक्षर से परे क्या है? परम धाम, हम जानते हैं। बातिनी रूप से क्या है? संपूर्ण परम धाम हमारी आत्मा का दिल है। तभी वाणी कहती है कि अर्ज़ तुम्हारा मेरा दिल है, इताई करो आराम। मैंने कल भी इस चर्चा को, इस चौपाई को उद्धृत किया था। जब हमारी आत्मा के धाम हृदय में राज्य की शोभा बस जाती है तो इसको क्या कहेंगे? अब हमारी आत्मा जागृत हो गई। जागृत होने के बाद हमें अपने सुख को लेने का अधिकार है। देखिए, ब्रज, रास और जागनी तीन ब्रह्मांड हुए हैं। तीनों की लीला की विचित्रता क्या है और इसमें अंतर क्या है, ये मैं पहले बता देता हूँ, तो आगे की कड़ियाँ अपने आप खुलती जाएगी। इसको एक घटनाक्रम से समझाता हूँ। लाहिड़ी महाशय एक बहुत बड़े योगी हुए हैं। उनकी जन्म भूमि तो बंगाल थी, लेकिन वे रहते थे काशी में, और उन्होंने योग की प्रक्रिया, क्रिया योग को बहुत अधिक प्रचारित किया। उनके गुरु महाअवतार बाबा कहे जाते हैं। आजकल महाअवतार बाबा का बहुत अधिक प्रचार है। उनको बचपन में महाअवतार बाबा ने अपने योग बल से हिमालय बुला लिया था। उनके मन में बचपन से इच्छा रहती थी कि मैं सोने का महल देखूं, सोने का महल कैसा होता है। अंत प्रेरणा की आवाज की पुकार पर लाहिड़ी महाशय बचपन में ही निकल जाते हैं, हिमालय पहुंचते हैं, जहां उनके पूर्व जन्म के गुरु महाअवतार बाबा से भेंट होती है। रेलवे स्टेशनों पर एक किताब आपको मिल जाएगी, योगी की आत्मकथा। उसमें योगानंद जी ने सब कुछ वर्णन किया है, तीन पीढ़ियों का वर्णन किया है, अपने गुरु युक्तेश्वर जी का, उनके गुरु लाहिड़ी महाशय जी का और उनके सबके गुरु महाअवतार बाबा का। महाअवतार बाबा के बारे में प्रचलित यह है कि उनका जन्म आज से लगभग 1200 वर्ष पहले तमिलनाडु में हुआ था और उन्होंने योग बल से ऐसी सिद्धियां प्राप्त कर ली है कि 12 वर्ष के होते हुए भी आज भी लगता है कि वो मात्र 25 वर्ष के हैं। अब उन्होंने लाहिड़ी महाशय को दिखाया, बुलाकर कहा कि देखो लाहिड़ी, तुम पूर्व जन्म में यहाँ के योगी रह चुके हो, अब तुम्हारा जन्म कुछ विशेष कार्य के लिए हुआ है। तुमको मैंने अपनी अलौकिक शक्ति के द्वारा यहाँ बुलाया है, क्योंकि तुम्हारे मन में इच्छा रहती है ना कि सोने का महल देखूं, तो देखो सामने तुम्हारे सोने का महल खड़ा है। अब वे सचमुच देख रहे हैं कि सोने का एक भव्य विशाल महल दिख रहा है। जी भरकर देखते रहे, उसमें खो जाते हैं और उसके पश्चात वो सोने का महल अदृश्य हो जाता है।
तो आप देखिए, जब कल्पनाओं में डूबा करते थे तो वह क्या है? सोने का महल कैसा होगा, कितना सुंदर दिखता होगा, वह है निद्रा का सुख। और जो आँखों से दिख रहा है कि यह सोने का महल सचमुच ऐसा है, वह क्या है? जागृति का सुख। इसको एक और दृष्टांत से मैं समझाता हूँ। जब बच्चे छोटे होते हैं, सात आठ साल के, गहरी निद्रा में जब सो जाते हैं, जल्दी उठते नहीं। यदि माता पिता कोई अच्छी मिठाई लाते हैं और उस, उनको लगता है कि ये सो गया है तो पहले ही उसको सोते सोते उसके मुँह में कुछ डाल देते हैं कि ये ऐसे ही खा जाएगा। और ऐसे ही होता है, माँ ने कुछ मिठाई के टुकड़े माँ, बच्चे के मुख में डाल दिए और वो चबाता जा रहा है, सो गए, सोया हुआ है। सवेरे उठकर कहता है कि माँ, तुमने मुझे कहा था कि मिठाई खिलाऊँगी, तुमने तो मिठाई दिया ही नहीं। माँ कहती है कि देखो, रात को ही तुम तुम्हारे मुँह में डाल दिया था, तूने सोते सोते खा लिया। अब वो कहता है कि मैं तो सोते सोते खाया हूँ, मुझे थोड़े पता है। माँ कहती है कि अच्छा ठीक है, अब खा लो। तो जो सोते सोते खाया है, देखिए, एक है निद्रा में खाया, अपने घर में खाया है, और वही बालक जब बड़ा हो जाता है तो उसको सोने के महल में वही मिठाई खिलाई जाती है, उससे कई गुनी स्वादिष्ट मिठाई को खाता है। लेकिन उसको लगता है कि सोने के महल में मैं मिठाई खा रहा हूँ, लेकिन ऐसी जगह ले जाकर खिलाया जाता है जिसको पता नहीं होता कि ये सचमुच उसके माता पिता का ही महल है। जब मिठाई खा चुकता है, उसके बाद जब आधी खा लिया होता है, उसके माता पिता कह देते हैं कि देखो, इस महल के स्वामी तो तुम ही हो, तुम ही इसके अधिपति हो, मालिक तुम ही हो। अब सोचिए, उसके मन में कितनी खुशी होगी। एक मिठाई निद्रा में खाया, कुछ पता नहीं चला। एक जो है सोने के महल में तो खाया, लेकिन वो लगता था कि ये कोई होटल है, भाड़े का है, हम कुछ दिन के लिए, थोड़े समय के लिए। एक स्थिति यह है, जब सोचता है कि इसका स्वामित्व तो मेरे पास है, मैं सोने का महल का मालिक हूँ और मैं इतनी स्वादिष्ट मिठाइयाँ खा रहा हूँ, तो उसका सुख कुछ और होगा। ये, ये अंतर है ब्रज का, रास का और जागने का। ब्रज लीला लीला रास में हम खेले जान के जार, जागनी लीला जाग पहचान, पीसो जान बिल से करतार।
ब्रजलीला में क्या था? प्रेम हो तो लक्ष्यविन, प्रेम था, लक्ष्य नहीं था। श्री कृष्ण से जिसे प्रेम क्यों है, ये किसी को पता नहीं था। परम धाम के मूल संबंध से गोपियों के तनों में बैठी हुई आत्माएँ अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत जो श्री कृष्ण के तन में लीला कर रहे हैं, उनसे प्रेम करती हैं, लेकिन निद्रा में किसी को पता नहीं। अक्षर की आत्मा भी नहीं जानती है। जिस तन में अक्षर की आत्मा है, तन तो विष्णु भगवान ने धारण किया है। अक्षर की आत्मा को भी नहीं पता। राज्य का आवेश सारी लीला करा रहा है। अक्षर की आत्मा को पता नहीं कि ये कौन सखियाँ हैं। अक्षर की आत्मा जिस श्री कृष्ण के तन में विराजमान है, वह अपनी ही अंगनाओं चौबीस हज़ार ईश्वरी सृष्टि के साथ लीला नहीं कर सकते। लीला हो रही है ब्रह्मसृष्टियों के साथ, इसलिए किसी को पता नहीं है कि कौन क्या है। इसको कहते हैं निद्रा की लीला। प्रेम है, अक्षर की आत्मा भी प्रेम देखकर आश्चर्य में है, लेकिन ये पता नहीं कि मैं प्रेम कहाँ देख रही हूँ। सखियों को पता नहीं कि इस कृष्ण से हमारा प्रेम क्यों है, ये पता नहीं। यो योग माया के ब्रह्मांड में जब पहुँचते हैं और जब जोश खींचा जाता है मूल स्वरूप के द्वारा, फिर मूल स्वरूप के देखा ये दो मगन हुए खेलत। जब जोश लियो खींचकर तब चित चौंक भई अक्षर, कौन बन कौन सखियाँ चौंक के फिर आदम। जब राज्य ने अपना आवेश खींचा, जोश खींचा, तो सखियाँ जिस श्री कृष्ण जी के तन को देख रही थी वो शरीर अदृश्य हो गया, स्वरूप दिखता नहीं है। तन तो वही था, दिखाई कैसे दे? क्योंकि बिना राज्य के आवेश के राज्य के द्वारा धारण किया हुआ स्वरूप दिखाई नहीं दे सकता था। वृंदावन दिख रहा है, सब कुछ दिख रहा है, श्री कृष्ण का वह तन नहीं दिख रहा है क्योंकि उस तन में आवेश नहीं है। लीला कहाँ होगी? जहाँ राज्य का आवेश होगा। जागने के ब्रह्मांड में क्या है? अभी आपने चौपाई सुनी, जो जाग बैठे निज धाम में ताए आवेश को क्या कहिए। देखिए शब्दों का सामान्य अर्थ क्या होगा? जो परम धाम में जागृत हो जाता है उसमें आवेश राज्य का पूरा होता है। आवेश का अर्थ क्या है? स्वरूप। राज्य का स्वरूप विराजमान होता है निज धाम में जागृत होने के बाद। अब तो कोई ये सोचेगा कि परम धाम चले जाएँगे तो जागृत हो जाएँगे, कोई सोचेगा कोई आगे कोई पीछे, इश्क लेसी सबको पहले इश्क जिन लिया सोई सुहागिन होए। जागने की लीला तो 1722 से प्रारंभ हो जाती है। वैसे जब गणना करेंगे तो 1638 से सत्रह तक 120 साल हम गणना कर लेते हैं। 1678 में श्री देवचंद जी के तन से तारतम ज्ञान अवतरित होता है, तब से ब्रजरास और परम धाम की चर्चा सुनने को मिलती है। लेकिन वास्तविक जागनी कहाँ से प्रारंभ होती है? 1715 से, जब रास प्रकाश खटुती की वाणी होती है। लेकिन अभी पूर्ण जागनी नहीं है। पूर्ण जागनी कब से शुरू होती है?
1735 के पश्चात जब खिलवत, परिक्रमा, सागर और श्रृंगार की वाणी उतरती है, उस वाणी के द्वारा सबको नक्श से सिख तक राज्य श्यामा जी की शोभा श्रृंगार का पता चलता है। और परिणाम क्या होता है? यहीं बैठे बैठे हर ब्रह्मात्मा अपने को परम धाम में विचरण करते हुए पाती है। मूल तन क्या है? फरामोशी में है, लेकिन आत्मा का स्वरूप परात्म का श्रृंगार सजकर संपूर्ण परम धाम के 25 पक्षों को देख रहा है। आप युगलदास जी की वृत्त को देखिए, किस तरह से वर्णन करते हैं कि मैं ये देख रही हूँ, मैं ये देख रही हूँ, मेरी आत्मा संपूर्ण परम धाम को देख रही है, चाहे हौज कसर हो, चाहे मानिक पहाड़ हो, पुखराज हो। कहाँ देख रहे हैं? जब आपकी आत्मा जागृत हो जाएगी, पहली बात तो ये सोचिए, आपको यह सोचना होगा कि आप कौन हैं। सोने की एक खान है जिसमें सोना पड़ा हुआ है, आपकी अंगूठी में भी सोना है, दोनों हो संभव है जो खान में सोना होगा वो शुद्ध नहीं होता है। मैं तो एक दृष्टांत दे रहा हूं। यदि शुद्ध किया हुआ 10 कुंतल सोना हो, एक जगह रखा हो और आपकी अंगूठी में 5 ग्राम का सोना हो, तो दोनों के गुण तो समान ही होंगे। उसी तरह से श्रृंगार के दूसरे प्रकरण में यह दर्शा दिया गया है कि जब आपकी आत्मा जागृत हो जाती है, उस प्रकरण का शीर्षक ही है हुक्मे इश्क के द्वार खोलिया है। अब हुक्मे द्वारा खोलिया, लिया अपने हाथ हुक्म, दिल मोमिन के आय के अर्ज कर बैठी कसम। जब आपकी आत्मा जागृत हो जाएगी तो आपके दिल में कौन विराजमान होगा? दिल मोमिन के आय के अर्ज कर बैठे कसम। आपके धाम हृदय को अक्षरातीत अपना धाम बनाकर हकीकत में विराजमान हो जाते हैं। मार्फत में सबके साथ है, चाहे आपकी आत्मा निद्रा में हो चाहे जागने में। लेकिन चरितार्थ करने के लिए जब वो लीला होगी तो उसको कहते हैं हकीकत। अब वास्तविकता में कह रहे हैं कि अब हमारा दिल धनी का अर्श हो गया है। जागनी ब्रह्मांड में सबको यह अवसर दे दिया गया है कि आप स्वयं को जागृत कीजिए, जिसके आवेश की बात आप ब्रजराज में सुनते हैं कि जब तक वह आवेश उस तन में विराजमान नहीं होता है। तारतम की प्राणिकाल में क्या लिखा है कि जब राज जी ने अपना आवेश श्यामा जी के तन में रख दिया तो श्यामा जी को भी पता नहीं श्यामा जी किसको खोज रही है, कृष्ण को। और वो कहाँ बैठे हैं? श्यामा जी के अंदर सखियों को दिखाई नहीं दे रहे हैं। जागनी के ब्रह्मांड में तो ऐसी हंसी ठिठोली की लीला चल रही है।
हमारी आत्मा के धाम हृदय में हमारा प्राणेश्वर बसता है। यह बात परम धाम में किसी को नहीं मालूम थी, ब्रज में नहीं मालूम थी, रास में नहीं मालूम थी। जागनी के ब्रह्मांड में जब तारतम वाणी का अवतरण होता है तब पता चलता है। सतगुरु धनी देवचंद जी ने यह बात छिपा दी थी। ब्रज, रास और धाम की शुद्धति पर जागनी की शुद्ध ना क्यों? उनके तन से जो लीला होनी थी, मूल स्वरूप ने यह बात छिपा दी। यदि यह पता चल जाए कि हक नजीक सेहरक से, तब तो जागनी का मुद्दा ही पूर्ण हो जाता। फिर सुंदर साथ बिहारी जी के पीछे क्यों चलता? यदि सबको यह आभास हो जाता कि हमारी आत्मा का दिल, हम राज्य के तन हैं, राज्य के अंग हैं, राज्य हमारे दिल में विराजमान है मार्फत के दृश्य तो हर सुंदर साथ महामती जी के धाम हृदय में बैठे हुए अक्षरातीत की पहचान कर, कर लेता। लेकिन यह बताने के लिए प्रकाश की वाणी उतरी कि इस सत्य का प्रकाश करते हो कि अक्षरातीत गादी पर नहीं बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं? महामती जी के धाम हृदय में। तभी कहा, आपन में बैठा, बैठे आधार, खेल दिखाया खोल के द्वार। जागनी के ब्रह्मांड में यदि आपने अपनी आत्मा को जाग, जागृत कर लिया तो क्या होगा? संपूर्ण पच्चीस पक्ष आपकी आत्मा के धाम हृदय में, युगल स्वरूप आपकी आत्मा के धाम हृदय में, खिलवत वहदत निस्बत की सारी अमृत धारा का रस कहाँ मिलेगा? आपकी आत्मा के धाम हृदय में। बस एक बात और सावधानी से रखना पड़ेगा। आपको मैंने चर्चा के प्रारंभ में दृष्टांत दे दिया था कि लाड़ी महाशय ने सोने के महल को देखा आंखों से, देखकर उसकी शोभा में डूब गए, लेकिन वो एक योगी हैं, उनको सोने के महल में रख, रहने का अधिकार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि यदि वे सोने के महल में रहेंगे तो क्या होगा? समाधि से वंचित हो जाएंगे। उनको दिखा दिया जाता है कि देखो तुम्हारी इच्छा थी सोने के महल के देखने को, ये देख लो। जागनी के ब्रह्मांड में हम 25 पक्षों को देख सकते हैं, युगल स्वरूप के नक्शी सिख तक की शोभा को देख सकते हैं, और उतना ही आनंद दिया जाएगा जितना आनंद संभालने की हमारी क्षमता। जैसे आपको एक ट्रक सोने के सिक्के भरकर दे दिए जाएं और कहा जाए कि आप इसके मालिक हैं, तो आप तो यही कहेंगे कि किसी ट्रक पर भिजवा दिया जाए। लेकिन यदि आप जीत पकड़ के रखें। आप कहेंगे कि मैं ही ले जाऊँगा, तो यही तो कहा जाएगा कि अरे ट्रक से हम भिजवा देते हैं। आप लड़ने लगे कि जब मेरे सोने के सिक्के हैं तो आप ट्रक से क्यों भिजवाएँगे, मैं तो ढोक कर ले जाऊँगा। तो कितना ले जाएँगे? एक कुंतल, दो कुंतल, इससे ज़्यादा तो उठाने की सामर्थ्य नहीं है। ज़्यादा उठाने का परिणाम क्या होगा? आपका शरीर जवाब दे जाएगा। इसलिए आपके शरीर को कौन धारण किया है? ये माया का जीव। ये माया का जीव जो लाखों करोड़ों जन्मों से काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार की अग्नि में जल रहा था। किसी न किसी रूप में इसने सच्चिदानंद परब्रह्म की आराधना की। परम धाम की ब्रह्मात्मा की नजर इस जीव पर पड़ी, अक्षरातीत के चरण कमल पड़े। इस जीव के दिल में परम धाम की आत्मा ने जब प्रवेश किया, आत्मा के दिल को राज़ी ने धाम बनाया, तो यह तो शोभा इसको मिल गई। लेकिन जितनी इसकी सामर्थ्य है प्रेम के, प्रेम को सहन करने की, आनंद को सहन करने की, उतना ही तो सहन करेगा, नहीं तो क्या होगा? हुक्म जो प्याला देवही सो सच में सच में फिलाए, नहीं तो क्या होता है? जैसे कच्चा घड़ा फूट जाता है, वैसे ये शरीर छूट जाएगा। प्रेम की मदहोश करने वाली रसधारा को ये जीव सहन नहीं कर सकता, आनंद को सहन नहीं कर सकता, वहदत के प्रेम को सहन नहीं कर सकता। तो जितना सहन कर पाएगा उतने ही आनंद को यह जब कहेगा तो कहेगा कि अनंत आनंद है। परम धाम का आनंद, परम धाम का प्रेम, परम धाम का सौंदर्य इतना अनंत है कि जितने आनंद की हम कल्पना कर सकते हैं उससे भी अधिक अनंत है। लेकिन हमारी बुद्धि उस सौंदर्य के जैसे समुद्र होता है, समुद्र की एक बूंद को जैसे कहा जाए, समुद्र की एक बूंद को शीशी में रखकर कहा जाए कि ये समुद्र है, वैसे ही परम धाम के असीम आनंद, प्रेम और सौंदर्य को व्यक्त करने का साहस भर कर सकते हैं। ये जागनी लीला का सुख। जैसे मैंने आपको दृष्टांत दिया, सोने की अंगूठी के लक्षणों की पहचान करेंगे तो जो रूप रंग होगा, जो गुण होगा, वह दस कुंतल सोने में भी वही गुण होगा, लेकिन मात्रा का अंतर होगा। जागनी के ब्रह्मांड में हर सुंदर साथ को यह सौभाग्य है। जागनी रास और योग माया के ब्रह्मांड में होने वाली रास में थोड़ा कुछ अंतर है। देखिए, परिस्थितियाँ अलग अलग हैं। योग माया के ब्रह्मांड में प्रवेश करने से पहले क्या शर्त है कि अपना शरीर छोड़ो, तब रास का सुख मिलेगा। शरीर छोड़ने के लिए क्या है? विरह का पुट है।
बांसुरी बजाते हैं। बांसुरी की ध्वनि सुनकर सारा ब्रजमंडल पागल है, लेकिन जिसकी निस्बत है केवल वही तन छोड़ेगा। नंद, जसोदा, ग्वाल, बाल सब वहीं रह जाते हैं। केवल बारह हज़ार ब्रह्म सृष्टि और चौबीस हज़ार ईश्वरीय सृष्टि अपना विरह में तन छोड़ देती है। जागनी के ब्रह्मांड में भी आपको तन छोड़ने के लिए कहा जा रहा है। पहले पीत शरबत मौत का कर तहकीक मुकर्रर, मुए पीछे हो मुकाबिल तो जीवित रहो या मर। मुए पीछे हो मुकाबिल तो कर मजकूर कर खिलवत। मरने के बाद खिलवत की आप बातें करोगे, पहले मरो तो खिलवत की बातें करो। तो आप ये मत सोचिए कि वो साइनाइड बीस ला करके चख लेते हैं, मर जाएँगे तो खिलवत दिख जाएगी, ऐसा नहीं। यहाँ पर हुआ था ना, एक महात्मा कौवा से में गया और अपने चार पाँच शिष्यों के साथ कहा कि देखो यहाँ से छलांग लगा दोगे तो परम धाम दिख जाएगा। बेचारे सारे दुनिया से चले गए। ये पुरानी बात है, आज से लगभग पच्चीस साल पुरानी बात है। पहले पीत शरबत मौत का, मृत्यु का शरबत। मृत्यु का शरबत क्या? जीते मारिए आपको, शब्द पुकारा था। जीते जी मर जाना, शरीर को ज़िंदा रखना है, मन से मर जाना है। रास में क्या हुआ? शरीर को भी छोड़ना पड़ा। विरह की अग्नि इतनी प्रज्वलित हो गई, बावन दिन का वियोग इतना भारी पड़ गया कि किसी ने चिंता ही नहीं की, बुद्धि को किनारे कर दिया और शरीर छोड़ दिया, लेकिन एक लाभ भी मिला। जागने के ब्रह्मांड में हमारी हँसी क्या हो रही है? देखिए, जागने के ब्रह्मांड में हमारे ऊपर इतनी कई परिस्थितियाँ ऐसी पैदा कर दी गई है, हम जानते हैं, समझते हैं, लेकिन उस आनंद को, प्रेम को पाने की तरफ़ हम कदम बढ़ा नहीं पाते। हमारे सामने कोई बहुत सुंदर स्वरूप हो तो प्रेम करना कोई मुश्किल नहीं है। ब्रज में श्री कृष्ण का स्वरूप इतना मोहक है, इतना प्यारा है और वो प्रेम कर रहा है तो स्वाभाविक है, ग्वाल बाल भी प्रेम करते हैं, गायें भी प्रेम करती है, तो प्रेम की लीला तो हो गई। रास में उससे भी ज़्यादा करोड़ों गुना सुंदर किशोर स्वरूप है और वो रास की रामते कर रहा है। आप देखिए, रामतों को आप रासलीला मत कहिए, सुंदर साथ से भ्रम हो जाता है। जैसे आप रास ग्रंथ में देखेंगे तो कई तरह की रामतों का वर्णन है। जैसे एक अम्बा की रामत है, स्वयं को आम के पेड़ की तरह मान लेना, कुछ पकड़े रहे, कई तरह की कूदने की रामत है, फुंदनी की रामत है, कई तरह की रामतें हैं। वो ऐसा लगता है कि खेल है।
आपके मानवीय मस्तिष्क जो तर्कों से भरा हुआ है, वो सोचता है कि क्या अक्षरातीत परमात्मा ऐसे ही लीला करते हैं जैसे बच्चे क्रीड़ा करते हैं तो इसमें कौन सी विशेषता है? ये रामते और क्रीड़ाएँ तो ये बाह्य रूप हैं। आप देखेंगे आज का आधुनिक जगत आनंद प्राप्त करने के लिए क्या करना जाता है? क्लबों में जाता है, नृत्य संगीत देखता है। दूसरों को नृत्य करते हुए देखकर एक मानव मस्तिष्क आनंद का अनुभव करता है, लेकिन यह नहीं सोचता हमारे सामने जो कोई नर्तक या नर्तकी नृत्य कर रही है या कर रहा है, उसका जीवन आंसुओं से कितना भीगा है, कभी किसी ने सोचा है? नृत्य क्या है? अंगों का स्पंदन। तो आप कहेंगे कि रास में भी तो ऐसा है, मैं आपको यह भेद बता देता हूँ। जब एक छोटा बच्चा जिसके लिए उसके पिता ने कुछ खिलौने लाए हैं, मैंने कई बार चर्चा में दृष्टांत भी दिया है, उसके सामने रख दिया जाए, अभी उसके हाथ में नहीं पकड़ाया जाएगा तो कूदने लगता है कि मुझे दो मुझे दो, क्योंकि शांति से रह नहीं सकता, उतावलापन उसका झलकता है। वो कहा जाए कि तू शांति से खड़ा रह, तुझे ही सारा मिलना है, लेकिन उसको तो संतोष नहीं है। वैसे ही जब हमारे हृदय में प्रेम का स्पंदन इतना अधिक होने लगे कि न संभलने पाए तो उसके क्या होता है? अंग थिरकने लगते हैं, यहाँ से नृत्य की प्रक्रिया शुरू होती है। मनुष्य तो क्या, भालू भी नाचने लगता है। भालू को जो मधुर संगीत सुनने को मिल जाए तो वो भी नाचने लगता है। नृत्य ऐसी कला है कि उसको देखकर दूसरा भी नाचने के लिए तड़पने लगता है। वो सोचता है कि अब दुनिया के गम भुला हम लेते हैं, लेकिन आनंद कहाँ है? आत्मा के हृदय में। जैसे आप टीवी पर नृत्य देखते हैं या किसी क्लब में नृत्य देखते हैं तो आप नृत्य की कला को देख करके आनंदित होते हैं। नृत्य करने वाले के हृदय में आनंद कुछ नहीं है, वो तो बेचारा कला दिखाकर अपने जीवन का गुजारा कर रहा है। एक बार द्वारिका में ये बहस छिड़ गई कि ग्यारह वर्ष तक ब्रज में लीला हुई, बहुत मोहक है, ब्रज में रास हो सकती है तो द्वारिका में रास क्यों नहीं हो सकती है? श्री कृष्ण जी कुछ नहीं बोले क्योंकि वो जानते थे कि ये संभव नहीं है। लेकिन सारी पटरानियों को ईर्ष्या थी कि ब्रज की अनपढ़ ग्वालिनें यदि रास कर सकती हैं तो हम तो महारानियां हैं।
हम क्या उनसे कम रहेंगे? सभी कृष्ण की पटरानियाँ लग गई, नारद जी को बुला लिया गया, अर्जुन को बुला लिया गया, क्योंकि अर्जुन नृत्य संगीत सीख करके आए थे स्वर्ग से। नारद जी संगीत विद्या के आचार्य हैं और कृष्ण जी ने उनकी इच्छा पूरी करने के लिए बांसुरी भी बजानी शुरू कर दी। और जो सोने के महल में रहने वाली थी महारानियाँ, वो गोपियों की नकल करने लगी। लेकिन गोपियों जैसा हृदय कहाँ से ला सकती? वही हुआ खोदा पहाड़ निकली चुहिया। फिर सबने हार मानकर कह दिया कि जो ब्रज में रास खेली थी, उसकी नकल करने की सामर्थ्य हमारे पास नहीं है। मैंने तो आपको एक दृष्टांत दिया। रास का मूल कहाँ है? अक्षरातीत का आवेश। अभी मैं दोनों का भेद बता रहा था। ब्रज में, ब्रज से रास में जाएँगे कैसे? बांसुरी की आवाज़ सुनकर। अब इस जागनी रास में आपको परम धाम चलना है। चौपाई है, जो जाग बैठे निज धाम में, जो जाग बैठे धाम में ताए आवेश को क्या कहिए? धाम में जागृत होना है। आगे पीछे नहीं सभी होंगे। वैदत के सिद्धांत के अनुसार सबको एक साथ ही जगना है तो समझिए, यहाँ धाम क्या है? आपकी आत्मा का दिल ही धाम है। अरे तुम्हारा मेरा दिल है। अब आत्मा की धाम हृदय में जागृत हो जाएँगे, ताए आवेश को क्या कहिए? कौन कह सकता है कि उसमें राज्य का आवेश स्वरूप नहीं होगा? लेकिन जागृत होने के लिए आपको नक से सिक तक युगल स्वरूप की शोभा को बसाना पड़ेगा। ब्रज से रास में जो विरह की आग धधकी और शरीर छोड़ दिए, योग माया में राज्य ने अति सुंदर रूप धारण कर लिया था। अब उस स्वरूप से प्रेम करना तो बहुत सरल है। जागने के ब्रह्मांड में क्या है? राज्य ने श्री देवचंद जी के जिस तन को पकड़ा, वह तन चालीस वर्ष के पश्चात ब्रह्मात्माओं के समक्ष प्रकट होता है कि ये राज्य का स्वरूप है। श्री प्राणनाथ जी का जो स्वरूप होता है, वो भी 1712 के पश्चात ही सुंदर साथ उनको समझते हैं कुछ। 1715 में वाणी उतरती है हबसे में जाने के पश्चात। सूरत में लालदास जी को पहचान होती है और भीम भाई के नेतृत्व में कुछ सुंदर साथ ने पहचाना, लेकिन साथ रह रहे हैं। पाँच हज़ार की जमात भी पन्ना जी पहुँच जाती है। लेकिन जब तक खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार की वाणी नहीं उतरित होती है, कोई भी उस स्वरूप पर पूर्ण विश्वास नहीं कर पा रहा है। अंदर मन में भय है, संशय है। इसलिए देखते हैं कि श्री जी के साथ कितने सुंदर साथ दिल्ली से लौट गए। उनको डर लगा कि औरंगज़ेब के को संदेश देने जाना है तो कहीं हमें मर न जाना पड़े। कितनी हँसी की लीला हो रही है।
और जिन्होंने खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार की वाणी को आत्मसात कर लिया, उन्होंने यहीं बैठे बैठे कहा, क्या देखा कि जो सारा परम धाम है, कहाँ है? हमारी आत्मा के धाम हृदय में। बंगला जी दरबार में एक किस्सा आमतौर पर प्रचलित है। श्री जी ने पूछा था कि लालदास जी बताओ, हौज कोसर की पाल ठोस है कि पोली है? ऐसी जनश्रुति है कि धरती पर गुस्सा मारकर कहा कि श्री जी पोली है। ऐसा क्यों कह दिया? क्योंकि सबकी आत्मा का दिल धनी का धाम हो चुका है। अब राज्य कौन है? तुम्हें उतर आए अरसे तो तुम्हें क्यों मिलाप, तुम्हें दई सुदर्श की जो अर्श में हो आप। जागनी ब्रह्मांड में सब पहचान कर रहे हैं कि युगल स्वरूप महामती जी के धाम हृदय में बैठे हैं और मार्फत के जिससे हमारी आत्मा के धाम हृदय में बैठे हैं। ब्रज में क्या अंतर है? ब्रज में जो प्रेम है लक्ष्य के बिना है। जाग रास के अंदर जो प्रेम है आधे लक्ष्य को लेकर है। प्रेम है, संबंध का तो लक्ष्य पूरा हो गया, घर का लक्ष्य पूरा नहीं है। जागनी के ब्रह्मांड में सब कुछ पता है, लेकिन जानते हैं कमी क्या है? इस जागनी के ब्रह्मांड में हमें मृत्यु का कष्ट है, बुढ़ापे का कष्ट है, रोग का कष्ट है। हमारे, हमें जो सौंदर्य दिखाया जा रहा है कि देखो राज्य का स्वरूप इतना सुंदर है, केवल हम पढ़ते हैं, मुख मेरे महबूब का रंग अतुत्व गुलाल, पढ़ पढ़ करके खुश हो रहे हैं। हमारा हृदय ऐसे जीव पर बैठा है जो क्रूरता का शिकार है, जिसके अंदर राग द्वेष की अग्नि जल रही है, जो घृणा की ज्वाला में धधक रहा है। प्रेम की रसधारा इसको मिल जाए तो ये यहीं बैठे बैठे अपनी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्रीतम की छवि देख ले। लेकिन जैसे देखिए कोई इंटर पढ़ लेता है, अब तो बहुत कठिन है, अब तो एमए किए हुए बेचारे लोग भटकते रहते हैं। कुछ वर्ष पहले स्थिति थी, आज 25 साल पहले आज से, कोई टेन प्लस टू मतलब बारहवीं पास कर लेता था तो क्लर्क की नौकरी मिल जाती थी। लेकिन एमए करने के, ये आईएएस बनने के लिए क्या करना पड़ता था? पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ना पड़ता था स्नातक होने के बाद। जितनी ऊंचाई पर आप पहुंचना चाहेंगे आपको उतनी ही कठिन परीक्षा से गुजरना पड़ेगा। आपको जागनी रास का आनंद लेना है तो संपूर्ण परम धाम को आपको अपनी आत्मा के धाम हृदय में देखना पड़ेगा। लेकिन परीक्षा कदम कदम पर है।
ब्रज वाला स्वरूप भी प्रेम का स्वरूप बनकर के हर ब्रह्मात्मा से प्रेम करता है। तो प्रेम कर लेना कोई बड़ी बात नहीं है। ब्रज में कोई संकट की चिंता किसी को नहीं है, बुढ़ापे का कष्ट नहीं है। कोई संकट उपस्थित होता है कंस के द्वारा, असुरों के द्वारा तो श्री कृष्ण जी उससे रक्षा कर देते हैं। रास में बुढ़ापा नहीं है, मृत्यु का कष्ट नहीं है, धन कमाने की चिंता नहीं है। जागने के ब्रह्मांड में पति चितवनी करना चाहता है, पत्नी माया बनकर खड़ी है। पत्नी चितवनी करना चाहती है, पति माया बनकर डंडा लेकर खड़ा है कि राज्य से प्रेम करना था तो मेरे से विवाह क्यों किया? ये उन घरों की बात कह रहा हूँ जो जहाँ पति पत्नी दोनों तारतम्य लिए हुए हैं। पत्नी यदि किसी कार्यक्रम में जाना चाहती है तो घर में लड़ाई हो रही है। आपका 24 घंटे का जो समय है 12 घंटा तो धन कमाने में लग जाता है, संगे संबंधी रिश्तेदारों को खुश करने में लग जा रहा है। आपके पास सब कुछ है, लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी पैदा कर दी गई है। आप कहते हैं क्या करें, न वाणी पढ़ने का समय है, न चितवनी सुनने का सम, करने का समय है। कितने सुंदर साहस से पूछिए, अरे भाई चर्चा सुनते हैं यूट्यूब में, कहते हैं कि बहुत व्यस्तता है, मेरे पास गाड़ी अच्छी है, पंद्रह लाख की गाड़ी में जा रहे हैं, लेकिन समय नहीं है। न राज्य की वाणी सुनने का समय है, न पढ़ने का समय है, न चितवनी का समय, क्योंकि माया सामने दिख रही है। एक तरफ परम धाम का अनंत सुख दिख रहा है ज्ञान से, दूसरी तरफ माया भी अपना आकर्षण का माया जाल फैला करके हमको सम्मोहित कर रही है। रूप कैसा मिला आप जानते हैं। श्री देवचंद जी का तन एक गरीब परिवार में पैदा होता है। यहाँ तक कि उनके पिताश्री घोड़ों और बैलों का व्यापार करके जो धन इकट्ठा करते हैं उनसे घर का कार्य चलता है। देवचंद जी के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो सबको अच्छा भोजन परिवार में कर सकें, इसलिए अपने बांके बिहारी के लिए कुछ अलग से रख लेते हैं कि भोग लगाने के लिए मैं थोड़ा सा बना लिया करूंगा। आप सोचिए, तो निश्चित है एक गरीब परिवार के अंदर पैदा होने वाला बालक उतना सुंदर नहीं होगा जितना कि ब्रज वाला स्वरूप होगा। मिहिराज का तन भी देखिए अरब की धरती पर घूम रहा है, जगह जगह पैदल चल रहा है। आज तो इतने सुंदर साथ हैं, मैं समझता हूँ जिसके घर में मा, मासिक आय अच्छी होती है, कोई भी स्लीपर क्लास में यात्रा करना पसंद नहीं करता। अधिकतर सुंदर साथ वातानुकूल ट्रेनों में जाते हैं। आप सोचिए आज से 300 वर्ष पहले जब श्री जी कहीं भी जाते होंगे, धूप के थपेड़े उनको भी लगते होंगे।
वर्षा की फुहारों के नीचे वो भी कष्ट झेलते होंगे, क्योंकि तन यहाँ का है। अब उस तन में प्रेम के स्वरूप खो, खोजना। अब जैसे श्री जी जयराम कंसारा के पास जाते हैं तो जानते हैं, खड़नी के वचनों से प्रबोधित करते हैं। रास की भाषा नहीं बोल रहे हैं। हरिवंश ठाकुर के यहाँ जाते हैं, उनको फटकार लगाते हैं। वृंदावन के यहाँ जाते हैं, उनको फटकार लगाते हैं। रास का स्वरूप क्या है? जब रास की लीला हो रही है, गोप सखियों के तन से कोई फूल गिर जाता है, कुछ वस्त्र इधर उधर होते हैं तो कौन ठीक करता है? राज जी, क्योंकि वो प्रेम का स्वरूप है। प्रेम करने वाला सामने से जब प्रेम करता है तो कुछ भी मुश्किल नहीं है प्रेम निभाना। लेकिन आ जागने के ब्रह्मांड में स्थिति ऐसी है, आपको एक शीश महल दे दिया गया है। सो शीशे का महल, हीरो के बड़े बड़े हार उसमें रखे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं घुसने के लिए शर्त रखी जाती है कि मर जाओ। इसको तब मिलेगा आपको जब इसकी इच्छा छोड़ दोगे। इच्छा छोड़ने का मतलब आप अपना दिल दे दोगे तो ये सब कुछ ले लोगे। हम दिल देने को तैयार नहीं है, पढ़ लेते हैं, ये देखिए ये इतने का कीमती हीरे का हार है, ये शीश महल है, इतना सुंदर है। सारे पच्चीस पक्षों की शोभा का वर्णन हम पढ़ लेते हैं, नख से सिख तक राज्य श्यामा जी का श्रृंगार पढ़ लेते हैं, फिर भी बात कहाँ आकर रुक जाती है। शाबाश तुम्हारी अरबाहों को, शाबाश तुम्हारे हेड़े सखत, शाबाश तुम्हारी बेस की, शाबाश तुम्हारी निस्बत। सखियों ने रास में कैसे तन छोड़ा था? निस्बत की पहचान करके कि मेरा प्रीतम मुझे पुकार रहा है। बांसुरी से जो आवाज निकलती है वह एक एक सखी का नाम लेकर के पुकार रही है। सागर श्रृंगार की वाणी जो पुकार रही है, देखो तुम शरीर से परे हो जाओ, मन बुद्धि को छोड़ दो। देखो मेरे होठों को देख लो, मेरे होठ कितने सुंदर हैं, मेरे नेत्र कितने सुंदर हैं, मेरे घुघराले बाल कितने सुंदर हैं, मेरे हृदय कमल की शोभा कैसी है, मेरी हथेलियों की शोभा कैसी है, नाखूनों की शोभा। ये कौन पुकार रहा है? रास की बांसुरी से करोड़ों गुना मीठी बांसुरी बज रही है, लेकिन उसके पहले ही बावन दिन तक जो विरह का रस दे दिया गया था, उस जागनी के ब्रह्मांड में हमको विरह का रस नहीं मिला है। विरह नहीं ब्रह्मांड में विनाश सुहागी नार। जब विरह की ज्वाला धधकती है तो प्रेम की गरिमा का आभास होता है। हमें तो हमारे हृदय को शुष्क बना दिया गया है। जो देते हमको इश्क तो क्यों सके हम गाए, दिल अर्ज पहुंचे रूह इसके तो क्यों इतरे ही रूह हो जाए।
हमको कह दिया जाता है कि तुम इसके के सागर हो। श्री मोहम्मद के मोमिनो, ये निस्बत इसके के सागर, सचमुच हम इसके के सागर हैं, लेकिन सागर के जल को आत्मसात करने की सामर्थ्य तो हमारी नहीं है। यदि हम मुंह फेर करके बैठे रहेंगे, जैसे आप सुगंधित फूलों के उद्यान में बैठ जाएं और नासिका को रुई से ढक लें, तो सुगंध का एहसास कैसे होगा? सूरज उगा हो, आप अपनी आंखों पर पट्टी बांध लोगे तो सूरज के प्रकाश का अनुभव कैसे कर सकते हैं? उसी तरह से समझिए, जागने के ब्रह्मांड में तुम ही उतर आए अर्श से, इत तुम ही क्यों मिलाप, तुम ही दई सुदर्श की जो अर्श में हुआ। जो मूल मिलावे में बैठा है वो महामती जी के धाम हृदय में बैठा है। और यदि कड़वा सच कहूं तो आपकी आत्मा के भी धाम में बैठा है, लेकिन आपको शोभा नहीं मिल सकती अक्षरातीत कहलाने की। यह शोभा केवल महामती जी को मिलती है। आप, आप भी यह अधिकार रखते हैं कि अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, इसको पहचानिए। और जो राज्य ने कहा है, पहले पी तू शरबत मौत का, जो पहले आप मुर्दे हुए तिन दुनी करी मुर्दार, हक तरफ हुए जीवते उड़ पहुंचे नूर के पार। हक तरफ हुए जीवते, हम संसार की तरफ से जीवित हैं और राज्य की तरफ से मरे हुए हैं। क्यों? क्योंकि हमारा मन जीवित है, मन में ही सारा संसार है। जिसने राज्य के प्रेम में अपने मन को मार दिया, देखिए ब्रज से रास में जाते समय गोपियों ने अपने मन को मार दिया था। जो राजसी सखियां थी, तामसी को तो छोड़िए, तामसी सखियों ने, तामसी का अर्थ ये नहीं कि जो गुस्सा दिखाए, तामसी का अर्थ क्या होता है? जो प्रेम पियासो न करे अंतर तो ये दुख देखी की ओर। जो धनी के प्रेम में जरा भी कोई भेद ना लाने दे, उसको यह नहीं करना पड़े कि अपना दिल दो, वाक्य पूरा होने से पहले अपना दिल सौंप दे, सर्वस्व सौंप दे, उसको कहते हैं तामसी सखी। और जो बीच वाली थी, उन्होंने सोचा कि श्रृंगार करना है, राज्य के पास जाना है तो श्रृंगार करना है, तो उन्होंने उल्टे पुल्टे श्रृंगार किया। एक हाथ आंख में अंजन लगाया, दूसरे को ऐसे ही छोड़ दिया। पैर का आभूषण हाथ में पहन लिया, हाथ का पैर आभूषण पैर में पहन लिया, कपड़े उल्टे पुल्टे पहन लिए। ये किसकी स्थिति है? राजसी की। जागने के ब्रह्मांड में क्या हो रही है? एक नीरा कुश्ती हो रही है बौद्धिकता की। मुझे इतनी चौपाई याद है, आपको कुछ याद नहीं। मैं जैसी चर्चा कर सकता हूं आपको नहीं करने आ सकती। एक विद्वान दूसरे विद्वान को छोटा दिखा रहा है। अरे भाई, इल्म किसका है? राज्य का। आपको तो एक केवल माध्यम बनाया गया है, आपका कुछ नहीं है। और एक बात बताऊं, यदि आपने राज्य को केवल अपना बना लिया तो सारा कुछ आपका हो गया, लेकिन आप राज्य को अपना नहीं बना सकते। जागने के ब्रह्मांड में सबसे कठिन परीक्षा जो यह है, प्रेम की कदम कदम पर परीक्षा चल रही है। निद्रा में होते हुए भी ब्रज में सखियों ने कर लिया था, रास में भी कर लिया था। रास में अहंकार आ गया था थोड़ा सा कि ये तो हमारे अधीन है। जागनी ब्रह्मांड में राज्य ने बता दिया कि देखो, हम तुम एक अर्श जीम के अपनी रूह नहीं दो, मैं हक अर्श में जुदा जानती। लावती शब्द वर्णन वर्णन। जुदागी का एहसास हमें परम धाम में था, क्योंकि मारिफत की बात का हमें पता नहीं था। जागनी के ब्रह्मांड में क्या है, यह खेल क्यों बना, यही बात बताने के लिए एक चरण में उसको कह देता हूं, ना अर्श जी में दूसरा कोई और धरावे ना, ये लिखिया वेद कतेब में कोई काऊ नहीं खुदा बिन काऊ, कोई ना ही खुदा बिन काऊ। परम धाम में राज्य के अतिरिक्त कोई दूसरा नहीं है। न श्यामा जी है, न सखियां है, न अक्षर है, न महालक्ष्मी है। ये मारिफत का ज्ञान कहता है। दूजे तो हम है नहीं, ये बोले बेवरा वहदत का, जो खिलावत त्यों खेलत, ना तो क्या जाने बात बका। हम है ही नहीं, लेकिन परम धाम में इस, इस करबत क्यों होता है? हमारा प्रेम बड़ा है। कितनी बड़ी हंसी। ब्रज में पता नहीं, रास में पता नहीं, रास में भी अहंग हो जाता है कि राजी हमारे अधीन है। ब्रज में भी लगता है कि हम घर की मर्यादा छोड़कर एक कृष्ण के पीछे हम क्यों भागे, क्यों सास की कट, सास के कट शब्दों को सुने, क्योंकि हमने अपना दिल नहीं दिया था, लक्ष्यहीन प्रेम किया था। रास में आधा लक्ष्य था, जागने के ब्रह्मांड में पूरा लक्ष्य दिखा दिया गया, पूरा परम धाम बता दिया गया, परम धाम की सारी शोभा बता दी गई, आपको हानि लाभ भी बता दिया गया, यह भी बता दिया गया कि यदि इस जागने के ब्रह्मांड में आप अपने दिल को अर्श बना लिया, बनाएंगे तो राज जी आपको उस कसौटी पर अपने जीव को खरा सिद्ध करना होगा। तो क्या होगा? राज्य के दिल में डूबने का सौभाग्य आपको मिलेगा। हम हक में, हक हम में और हक बिना सब ख्वाब। सटृति में महामती जी ने सब सुंदर साथ के लिए एक बहुत ऊंची बात कह दी है और पूरे जागनी ब्रह्मांड के अंतिम चरण तक वो सबके लिए रहेगी कि आप मुझे अच्छी तरह से जाने हो। मैंने रास में आपको कितनी बार हराया था, आप याद कर लीजिए। लेकिन आप सोचिए कि इंद्रावती जी ने जो समर्पण की भाषा दिखाई, मैं वार्षिकोत्सव की चर्चा में भी शायद इस कथन को उद्धृत कर दिया था, क्योंकि ये मुझे प्रसंग बहुत अच्छा लगता है। पोपट करो नीलडे पांख, प्रेम तड़ा पिजड़ा में गा, गालूं हूँ थूं साखने द्राक। क्या हम इस कसौटी पर स्वयं को खरा सिद्ध कर सकते हैं कि राज्य को अपने प्रेम के पिंजरे में नीला तोता बनाकर, हरे पंखों वाला तोता बनाकर रखें और स्वयं अंगूर बन जाए, अर्थात अपना सर्वस्व समर्पण राज्य के लिए इस तरह से कर दे कि हमारा कोई अस्तित्व ही नहीं रहे। जागने के ब्रह्मांड में हमें ये करना है और यह नहीं हो सकता, हमसे हो नहीं पा रहा है। इसको करने के लिए सब सुंदर साथ को कहा जाता है कि सुंदर साथ जी, चितवनी में स्वयं को भूल जाइए, आप कौन है। एक बात और बता दो, ब्रज लीला में अलग अलग स्तर थे। श्री कृष्ण जब मान जसोदा के पास जाते हैं तो उनकी लीला का रूप कुछ और होता है। ग्वाल बालों के साथ जाते हैं तो मित्र बनकर जाते हैं। असुरों के पास जाते हैं तो उनका संहार करने के लिए जाते हैं। गोपियों के पास जाते हैं तो और रूप लेकर के, प्रेम का रूप लेकर आते हैं। गोपियों के साथ जो प्रेम लीला हो रही है उसमें चौबीस बारह हजार की भाग, भाग्यता है। बेचारी चौबीस हजार ईश्वरीय सृष्टि टकटकी लगाकर देखती रहती है कि हमारे से प्रेम क्यों नहीं। जागनी ब्रह्मांड रास में भी उनको थोड़ा सा अवसर और बढ़ा दिया। लीला कौन कर रही है? ब्रह्म सृष्टि। और एक एक तन में दो दो ईश्वरीय सृष्टि बैठकर लीला को देख रही है। लेकिन जागनी में जो स्वरूप आया है, जानते हैं क्या किया है? कल भी मैंने साहित्य चौपाई बोली थी, दया सिंध सुख सागर, दया का सागर प्रगटा है। तो दया का सागर प्रगटा है तो अपनी लीला वैसे ही करेगा। उसने सारे ब्रह्मांड को ये निधि दे दी है कि यदि इस समय सात अरब जनसंख्या है तो सात अरब प्राणियों के लिए मैं ब्रह्मात्मा बनने का सौभाग्य दे रहा हूं। ठीक है, परम धाम की ब्रह्मात्मा तो न घट सकती है न बढ़ सकती है, लेकिन जो इस तारतम वाणी के प्रकाश को पालेगा, कोरा से कोरा जीव भी यदि ब्रह्मात्मा बनकर अंगना भाव लेकर, अंगना भाव लेने का तात्पर्य क्या? माधुर्यता में डूबकर युगल स्वरूप को रिझाएगा, श्यामा जी को तो नहीं देख पाएगा, लेकिन राज्य के नख से सिख तक शोभा को देखकर आनंदित हो जाएगा। यह सौभाग्य अनंत काल से सृष्टि बनती आ रही है, बनती रहेगी। कभी नारायण को नहीं मिला था, अक्षर ब्रह्म को भी नहीं मिला था, तो ऋषि मुनियों देवी देवताओं को कहां से मिल सकता था? आप जागने के ब्रह्मांड में रोते रहते हैं, राज्य परम धाम छुड़ाकर आपने माया में डाल दिया है।
ऐसे रोते हैं, ऐसे उलाने देते हैं जैसे राज्य को समझ ना हो और हम बहुत बड़े समझदार हो गए हैं। आप सोचते हैं उसने अपने हृदय का सारा रस इस सारे ब्रह्मांड के लिए उड़ेल दिया है। ये तो हमारी बदनसीबी है, हमारी कृतज्ञता है कि अक्षरातीत के इस एहसान को हम निभा नहीं पा रहे हैं। वाणी में क्या कहा है? एक या एक एहसान यदि पहचान हो जाए, एक गुण जो याद आवे तो तभी उड़े अरवा। राज्य के तो अनंत गुण हैं, हम राज्य के एक एहसान का भी बदला नहीं चुका सकते। यदि हमने इस ब्रह्मवाणी को संसार में फैला दिया होता, सारा संसार जानता कि अक्षरातीत कौन है, अक्षरातीत को कैसे रिझाया जाता है। आप जानते हैं ना, हरूफे मुक्तियात में एक शब्द साध भी होता है, रिझाना। संसार तो नवधा भक्ति में बेचारा पीस रहा है, हम भी नवधा भक्ति को अपना लेते हैं। अनन्य परा प्रेम लक्षण भक्ति है जिसमें चितनी में बैठकर राज्य के नक्श से सिख तक की शोभा को दीदार करना होता है। वह अवसर हमने संसार को देना था, हम दे नहीं पाए। हम दूसरों को क्या देंगे, हम जब खुद नहीं डूब पाए हैं तो क्या। आप देखिए, आप कुछ भी करिए, परिक्रमा कीजिए, कुछ भी करिए तो शरीर तो थकेगा। आप चितनी में डूब जाइए, थकने का कोई प्रश्न नहीं। आप चार घंटे लगातार नृत्य कीजिए, दस घंटे नृत्य कीजिए। अरे जब दुनिया के महात्मा छः छः दिन की समाधि लगा रहे हैं, आपको नृत्य का सुख लेना है तो चौथी भूमिका में ध्यान में डूब करके चले जाइए। छह दिन छह रात लगातार डूबे रहिए। जग्गी वासुदेवा ने कहा है कि मैं तेरह दिन तक बैठे ही रह गया समाधि में, तो मैं तेरह दिन तो नहीं करूँगा, तेरह घंटे तो आप भी बैठ सकते हैं। आप भी युगल स्वरूप के न किसी से सिख तक की शोभा में चाहे यमुना जी के झीलने का सुख लेना हो, चौथी भूमिका का सुख लेना हो, पांचवी भूमिका का सुख लेना हो, नौवीं, आठवीं, दसवीं, चाहे वनों में क्रीड़ा का सुख लेना हो, समाधि में डूब जाइए। कितना सरल तरीका है। और जो कोरे से कोरे जीव जो स्वयं को नहीं जानते, पत्थरों की पूजा करने वाले जीव, उनको भी एक ब्रह्मांगना का सुख देने का अधिकार राज्य ने दिया है। तभी तो कह रहे हैं, दया सिंध सुख सागर, इश्क गंज अपार, सरा पिलावत नयन सो साकी है सिद्धार। वह अक्षरातीत स्वयं प्रेम का रस पिलाने के लिए महामती जी के धाम हृदय में बैठा है। लेकिन दुर्भाग्य है कि हम सुंदर साथ इस जागनी लीला की महत्ता को नहीं समझ पा रहे हैं। कल भी मैंने चौपाई बोली थी और आज भी कह रहा हूं कि सुख हक इश्क के जिनको नहीं सुमार, राज्य के अनंत सुखों को जानने का, देखने का, उसकी व्याख्या करने का अधिकार हमारा है।
सो देखन की ठोर इत है, जो रूह सो करो विचार। हम माया की आँखों से देखते हैं, अरे हम तो बूढ़े हो रहे हैं। धूप में रहने से हमारा चेहरा काला पड़ जाता है। उम्र ढलने पर हम बुढ़े हो जाते हैं, हमारे दांत टूट जाते हैं, बाल सफ़ेद हो जाते हैं तो हमारा आत्मभाव चला जाता है। हम क्या कहते हैं? अरे अब तो हम बुढ़े हो गए, हम परम धाम की आत्मा थोड़े हो सकते हैं। आप इस शरीर से अपने को मत देखिए। यही तो आत्म तत्व है। अष्टावक्र शरीर से आठ जगह टेढ़े हैं, लेकिन उनको शरीर नहीं दिख रहा है, उनको अपना आत्म तत्व दिख रहा है। आप तो परम धाम की ब्रह्मात्मा है। राज जी ने अपने हृदय का वह रस तारतम बाड़ी में खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार के रूप में दिया है, जो आज तक न कभी दिया था, न इसके बाद देने वाले किसी भी ब्रह्मांड में देंगे। आप सोचिए, अनंत काल से लीला करने पर भी राज़ी ने यह तो नहीं बताया था कि तुम मेरे अंग हो, यह भी नहीं बताया था कि मैं तुम्हारे दिल में रहता हूँ, यह भी नहीं कहा था कि हम और तुम एक ही हैं, यह भी नहीं बताया था। प्रेम में डुबोया था लेकिन अपनी पहचान नहीं दी थी। हम आज ज्ञान में डूबे हैं, बौद्धिक ज्ञान में। चौपाइयाँ पढ़ लेते हैं, हम सुंदर साथ लड़ते झगड़ते रहते हैं। हमारे जीवन का अधिकतर समय दूसरों को छोटा बनाने में, स्वयं को बड़ा बनने में लग जाता है। हम नहीं जानते कि हमारा एक एक पल कितना कीमती है। जो पल हमसे चला जाएगा, वो पल दोबारा मिलने वाला नहीं है। ये ब्रह्मांड तो मोह सागर से पैदा हुआ है। आप सोचेंगे, संसार में दूसरे पंथ, मैं अभी विपसना का उदाहरण दूँ। विपसना वालों के संसार में 400 केंद्र हैं और हमारे पूरे प्रणामी समाज में चार भी ध्यान के केंद्र नहीं है। क्यों? वे तो निराकार की साधना करते हैं, वे परमात्मा को भी नहीं मानते। न वे आत्मा को मानते हैं, न परमात्मा को मानते हैं। वे श्वासों पर मन को केंद्रित करते हैं, लेकिन इसमें दुनिया भागी जा रही है। हम संसार को अक्षरातीत की पहचान नहीं दे सके, अक्षरातीत के धाम स्वरूप और लीला की व्याख्या नहीं कर पाए। हम अपनी आत्मा के धाम हृदय में जागने का सुख नहीं ले सके। आप सोचिए, यदि आपकी आत्मा जागृत हो जाती है तो आपको क्या लगेगा? युगल स्वरूप मेरे दिल में, संपूर्ण पच्चीस पक्ष मेरे दिल में। तब आप क्या नारियल चढ़ाएँगे या वो जो कुछ, कोई चूड़ियाँ चढ़ाता है, कोई कुछ चढ़ाता है। अरे श्री जी के दरबार में जाकर यह मांगिए कि राज्य मेरी सुरता को परम धाम दिखाइए, मुझे अपना इश्क दे दीजिए, मैंने अपना सारा दिल दे दिया। एक नारियल तो पच्चीस रुपए का चढ़ा देते हैं, चूड़ियां भी बीस पच्चीस रुपए की मिल जाती। कितना स्वार्थी हमारा मन है। अपने बेटों पोते पोतियों के लिए करोड़ों की रजिस्ट्री कर देते हैं और राज्य को पचास रुपए में देकर खरीद लेना चाहते हैं। तो ऐसे स्वार्थी मन के लिए राज्य क्या देंगे? जो आपकी माया की कामनाएँ होती हैं राज्य पूरी कर देते हैं, लेकिन स्वयं को आपसे अपने से दूर कर देते हैं। आप सोचिए, आपके हृदय में कौन बसता है?
माया नहीं बसनी चाहिए थी, सखियों ने शरीर छोड़ दिया था। आपको कहा जाता है कि आप अपने वातानुकूलित कक्षों में बैठकर एक घंटा वाणी पढ़ लीजिए, एक घंटा चितवनी कर लीजिए, आपको धूप में नहीं तपना है, जगह जगह नहीं भागना है, फिर भी आप कर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि आपने मूल स्वरूप की पूरी पहचान नहीं की है, आपको विरह का रस नहीं मिला है, प्रेम का रस नहीं मिला है। जिस दिन विरह प्रेम का रस आपके हृदय में चुभ जाएगा, उस समय क्या लगेगा? मैंने रास लीला के बारे में बता दिया कि रास का जो सुख है, आधी नींद का है, आधी जागृत का है। जैसे सपने में मैंने अभी आपको दृष्टांत दिया कि लाहिड़ी महाशय कल्पना करते थे कि सोने का महल कैसा होगा। ये कौन सा सुख है? ब्रज का सुख। यदि उनको सपने में दिख जाता तो वह क्या सुख है? रास का सुख। और जब उनके गुरु महाअवतार बाबा ने साक्षात दिखा दिया तो वह क्या कहलाएगा? जागने का सुख। इसलिए रास का सुख है जागते, भिस्त का सुख है जागते, रास का सुख है ख्वाब। एक कड़वी सच्चाई है, मैं अपनी तरफ़ से नहीं बोल रहा हूँ। सनंद की जो वाणी निकालिए और उसमें क्या लिखा है? भिस्त को सुख है जागते, रास का सुख है ख्वाब। पहले प्रकट वाणी में क्या बोला है? पूरी नींद को जो सुपन काल माया नाम धराया तीन। ब्रज लीला में जो सुख मिला वो पूरी निद्रा का था। न सखियों को पता, न अक्षर को पता कि हम किसके साथ लीला कर रहे हैं। रास का सुख है स्वप्न के समान, लेकिन जब हम सनंद पढ़ते हैं तो क्या कहते हैं? भिस्त का सुख है जागते, रास का सुख है ख्वाब। रास का सुख तो सपने के समान, ब्रज का सुख निद्रा के समान, घोर निद्रा, रास का सुख सपने सपने के समान। और जब हमारे जीव सत्स्वरूप की पहली बहिष्टमय ब्रह्मात्माओं के स्वरूप की नकल का रूप बनेंगे तो उसको क्या कहेंगे? जागृति का सुख। जो सुख परम धाम में होगा वह सत्स्वरूप की पहली बहिष्ट में प्रतिबिंबित हुआ करेगा। सारी दुनिया योग माया के अंदर अखंड हो गई रहेगी। मिहिराज का जीव राज्य बनेगा, देवचंद जी का जीव श्यामा जी का स्वरूप बनकर सिंहासन पर विराजमान होंगे। तो आप सोचिए, हमारी सुरता तो मूल तनों में जागृत हो जाएगी। ये कब होगा? केवल एक कार्य करना होगा, तारतम वाणी का प्रकाश फैलाकर सबको राज्य के प्रति अटूट निष्ठा, अटूट समर्पण भर देना होगा। हमारे हृदय में अभी निष्ठा की कमी है।
गुजरात में घर घर में वाणी पधराई होती है, लेकिन बाहर गणेश जी की भी पूजा होती है। और दीपावली अभी आएगी, प्राय अधिकतर घरों में लक्ष्मी जी की पूजा हो जाती है। हमारी निष्ठा डगमगा रही है, राज़ी पर अटूट निष्ठा नहीं है। हमसे अच्छी तो अनुसुईया है, तीनों देवता आकर सामने खड़े हैं, धमकाते भी हैं, अपने पातिव्रत्य के तेज से तीनों देवताओं को वो छह महीने का बालक बना देती है। आप सोचिए, आप परम धाम की ब्रह्मात्मा है, आप इनसे भय का, आप इनको, इनसे आप मांगते हैं, आपका प्रीतम तो आपकी आत्मा के हृदय में बसता है, प्राण की नली से भी निकट है। इसलिए जागनी ब्रह्मांड का मूल रहस्य क्या है? आपको काल माया को पार कर योग माया में जाना नहीं है, आप केवल मन से मर जाइए, संसार के सुखों को देखते रहिए, लेकिन इसमें आसक्त न होइए। इसके लिए मैंने तुम्हें परम धाम की वाणी दी है। आपको शरीर खोना नहीं है। रास का सुख पाने के लिए तो मरना पड़ा था गोपियों को। आपको कितनी सुविधा दी जा रही है कि मन से मर जाइए। मन से मरने के लिए क्या करना पड़ेगा? वाणी के चिंतन में डूबकर ये संसार के नश्वर सुखों की की सारहीनता को जानना पड़ेगा कि जिन चीज, जिन सुखों के पीछे संसार भाग रहा है, इसमें हमारा लक्ष्य नहीं है। एक धनी के सिवाय हमारा सब कुछ सुना है। पट पहर खाए चीकना, हेम जवेर सिंगार, हक लज्जत आई मोमिनो, जिन नहीं करे मुर्दार। लेकिन आप जानते हैं हमारे जीवन का लक्ष्य क्या होता है। मैंने देखा है, मैंने कितने अंग्रेजों को देखा है, तपती दोपहरी में शांति के लिए भागते हुए देखा है। और हमारे सुंदर साथ अब तो एक फैशन सा चल गया है कि कहीं भी जाइए तो एसी कमरा ही चाहिए। सरसवा भी सुंदर साथ आते हैं तो कहते हैं कि एसी है कि नहीं है। यदि एसी नहीं मिलेगा तो उनको निद्रा नहीं आ सकती। आप सोचिए इसमें क्या है? अच्छे भोजनों में कोई सुख नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि अच्छे भोजन न कीजिए, लेकिन आपको परम धाम की वाणी मिल चुकी है। उस राजकुमार सिद्धार्थ से पूछिए जो एक वृक्ष के नीचे सात दिन सात रात बैठा रहता है, छह वर्ष घोर तप करता है। वो तो नारायण की चेतना का प्रतिभास है, आपकी तरफ परमात्मा या ईश्वरीय शिष्य नहीं है, उनको परम धाम का ज्ञान नहीं मिला था। हम कितना अपना अनमोल जीवन गंवा रहे हैं। मैं कठोर शब्द नहीं कहना चाहूंगा। हर सुंदर साथ को आत्ममूल्यांकन करना है कि ब्रज के सुख की अपेक्षा रास का सुख लाखों गुना है, तो रास के सुख से जागने का सुख करोड़ों गुना कहूं कि अनंत गुना कहूं। एक कड़वी सच्चाई के साथ परम धाम में आप राज्य को साक्षात देखते थे, लेकिन यह पहचान नहीं थी कि जो यह है मैं भी वही हूँ। आपने क्या सोचा था? मैं तो ब्रह्मांगना हूँ, इनको ज़्यादा रिझा देती हूँ इसलिए इनसे प्रेम मेरा बड़ा है, यही तो पहचान थी। अब क्या है? जागने के ब्रह्मांड में यह बता दिया गया है, जर्रे जर्रे में कौन समाया है। हकीकत में रहेंगे तो आप क्या कहेंगे? राज्य हैं। मारिफत में क्या कहेंगे? मैं ही तो हूं। मूल मिलावे में कौन बैठा है? मैं ही तो बैठा हूं। आपके स्वयं का अस्तित्व ही कुछ नहीं रहेगा। ये जागनी रास सिखाती है। ब्रज में भी रास हुई, प्रेम की रास, निद्रा की, योग माया में भी रास हो रही है, लेकिन जागनी ब्रह्मांड में जो रास हो रही है उस रस के लिए तो श्यामा जी की आत्मा तरसती रही है, उस रस के लिए तो सारी ब्रह्मात्माओं का समूह तरसता रहेगा। अब जब ये खेल खत्म हो जाएगा तो जब इस हो सकता है असराफील फरिश्ते के अंदर कभी ये बात आएगी कि अक्षरातीत ने जो रहस्य अनंत काल से परम धाम में अपनी अंगनाओं को नहीं दिया था, वो जागनी के ब्रह्मांड में दे दिया था, लेकिन माया की नींद ने ऐसा कर दिया कि कोई उस रहस्य को नहीं समझ पाया कि हम और राज्य कौन है और हमारे बीच में अद्वैत का संबंध क्या है। हम सुंदर साथ बस इतना जानते हैं कि हम उनकी अंगना हैं, हमें राज्य से प्रेम करना चाहिए। ये तो सामान्य स्तर का कोई भी जानता है, ये तो परम धाम में सभी जानते थे। लेकिन जिस बात के लिए खेल बनाया गया कि कण कण में जो लीला कर रहा है वो केवल राज्य है, हम और वह दो नहीं है, हमारा तो कोई अस्तित्व ही नहीं है। जिस दिन आप इस रहस्य को समझ जाएंगे कि सबके दिल में कौन है, मैं हूं। सबके स्वरूप में कौन हूं, कौन है, मैं हूं। मैं न शरीर हूं, न इंद्रियां हूं, न अंतःकरण हूं, न जीव हूं, मैं ब्रह्मात्मा भी नहीं हूं। जो ब्रह्मात्मा है वही प्रियतम है। और राजी ने क्या कहा है? ब्रह्म शिष्ट कही वेदने ब्रह्म जैसी तदोगत। तदोगत का अर्थ क्या है? हुबहू। उसमें और उसमें कोई अंतर नहीं है। यही बताने के लिए तो खेल बना। हकीकत के स्वरूप को तो सभी जानते हैं कि राज्य के अंग हैं श्यामा जी, श्यामा जी के अंग हैं सुंदर साथ। ये पहचान तो परम धाम में भी थी, इसके लिए खेल बनाने की आवश्यकता ही नहीं थी। लेकिन जागने के ब्रह्मांड में जो पहचान मिलनी चाहिए, अब राज्य जिस पर कृपा करते हैं उसी को ही पहचान हो पाती है। नहीं तो आप देखिए, शरीयत की आंधी चल रही है, उसमें ज़्यादा मार्फत की बात कहना तो अपने सिर पर पत्थर फेंकवाना होता है, क्योंकि सबको समझ में भी नहीं आ सकता और सभी उसका बोझ भी नहीं निभा सकते। मैं सबसे आग्रह करता हूँ, कि जागनी ब्रह्मांड के एक एक पल का मूल्य समझें, अपने हृदय में अपने प्राणेश्वर को बसाएँ, जो हर पल आपसे प्रेम करता है। आप एक कदम आगे बढ़ाते हैं, वो हज़ार कदम दौड़ करके आता है। ऐसा है आपका प्रीतम, जिसको भौतिक संसाधनों से पाया नहीं जा सकता। उसके लिए आपके हृदय में समर्पण होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए और यह भाव होना चाहिए कि केवल तू केवल तू और तू के सागर में डूबकर केवल मैं रह जाए, जिस दिन यह अवस्था प्राप्त हो जाएगी, वह उस दिन हम धन धन हो जाएँगे। Pranam Ji.